Hey what's up guys this is Manjit and welcome to my smart world YouTube channel So guys once again बात करने वाले हैं एक ऐसी dog bead के बारे में जिसमें आप लोगों को हर एक वो qualities मिल जाएंगी जो एक perfect dog bead में होनी चाहिए जियां guys आजम बात करने वाले हैं German Shepherd के बारे में So guys इसी German Shepherd puppies सिर्फ mainly available हैं Female already sale हो चुकी हैं और अगर इनके coat के बारे में बात करें तो puppies medium coat में हैं वैसे medium coat के German Shepherd को maintain रखना काफी easy होता है अगर आप लोग long coat के German Shepherd को purchase करते हैं तो उनके आप लोगों को काफी care करनी पड़ती है वैसे puppies काफी active हैं और quality भी काफी अच्छी है वैसे owner specially bully kutah काम करते हैं अगर आप लोग German Shepherd के अलावा bully kutah puppies purchase करना चाहते हैं तो आप लोग उनसे contact कर सकते हैं उनके पास आप लोगों हमेशा अच्छी से अच्छी quality के bully kutah puppies मिल जाएंगे वैसे दोनों काफी अच्छी guard dog bead है पर डिपेंड यह करता है कि आप लोग एक मस्टिफ dog bead पसंद है या फिर medium तू लाज साइज की चर्माइ शेफ़ड की sense of smell काफी अच्छी होती है और जब भी आप लोग बाहर से आओगे तो आप लोग को हमेशा gate पर मिलेंगे आप लोग के welcome करने के लिए और friends अगर आप लोग चर्माइ शेफ़ड को purchase करें और आप लोग first time bonus है तो कुछ बातों का खैल जरूर रखें जैसे की एक तो आप लोग पपीज को दूद बिल्कूल भी न दे क्योंकि पपीज को दूद डाइजर्ट नहीं हो पाएगा उसकी विएसे उन्हें वो मेटिंग या लूज मोशन लग सकते हैं और सेकेंड चीज जर्मान शेफ़ड को आप लोग हमेशा sleepy first पे न रखें उन्हें वोक पर लेके जाएं और डेली उन्हें कुछ देर के लिए छट पर भी छोड़ सकते हैं क्योंकि ज्यादा तरह ये जर्मान शेफ़ड में ही देखा गया कि उनकी लैक्स काफी जल्दी बैंड हो जाती हैं इन सभी चीजों की विएसे और उन्हें स्टेज पर भी आविन जो हमारे घर में पैडिया होते हैं उन पर भी थ्री मनस तक ना चड़ने दे अगर आप लो जोनों को क्वालिटी काफी अच्छी है और फेंस अगर आप लोग के मैंड में कोई भी क्वेस्टिन या कोई भी डाउट है तो डारेक्ट टोग उन्हें से कॉंटक करके आप लोग डिसकस कर सकते हैं नंबर मैंने उनका डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है तो चले गाइस की एज के बारे इमबात करें तो आज ये 50 डेस के हो चुके हैं और इनकी जो लोकेशन है वो है हिसार हर्याना से और फ्रेंट्स पपीस काफी अच्छे एंगूलेशन में भी हैं और अगर डिलीवरी के बारेम बात करें तो ओनर आप लोग को काफी सारी एरियाज में डिली अफैलिबल है और काफ़ी अच्छे एंगुलेशन में है तो ओने ने जो उनके प्राइस की डिमांड किये वो किये 15,000 पीस यानी 15,000 रुपे प्राइस नेगोशेबल है परशेस करते टाइम आप लोग इसमें अच्छा खासा डिसकाउंट मिल सकता है तो दस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलता है अप लोग से एक और न्यू और इंट्रेस्टिंग वीडियो में तो तब तक के लिए बाबाई